जो टिपनी मैं देने वाला हूँ, रामानुच दासा श्रीमान गट्टू वीन गोपाल स्वामी द्वारा दी गई है। अध्याई एक अर्जुन विशाद्योग श्लोक सैंतालेस। एवा मुक्त्वा अर्जुनस संखे रधो पस्था वुपा विशत विश्रुज्या ससरंचापं सोकसं विग्णा मानसहा। संजय दृतराष्ट से कह रहे हैं। हे राजा योद के मैदान में अर्जुन ने अभी कृष्ण से कहा है कि मैं इस योद में नहीं लड़ना चाहता और कई कारण और बहाने भी बताए। अर्जुन ने अपना धनुश और बान एक तरह फेंग दिया है और अपने रत में बैठ गया है। वह बहुत दुख से भर गया है। संजे दितराश से यही कह रहा था। इस श्लो के माद्यां से हमें जो संदेश और पाठ समझना चाहिए और उसका पालन करना चाहिए वह यह है कि जब भी हमारे मन में संदेश और पीड़ा महसूस हो तो हमें अपनी भावनाओं को अपने बढ़ों तक पहुँचाना चाहिए और उनकी सलाह लेनी चाहिए कि कैसे आगे बढ़ना है और अपनी जिम्मेदारियों की उपेक्षा नहीं करनी चाहिए। श्रीमत भगवत कीता का संपूर्न सार श्रीकृष्ण परमात्मा ने अध्याई 18 के श्लोक 65 से 70 में 8 कारे करने के लिए दिया है श्रीकृष्ण कहते हैं मैं उन लोगों से प्रेम करता हूँ जो इन 8 बातों का पालन करते हैं मैं उन बक्तों की सब प्रकार से रक्षा करूं श्रीकृष्ण परमात्मा ज्वारा बोली गई संपूर्न भगवत कीता को सुनने के बाद अर्जुन कहते हैं करिश्ये वचनमतवर जिसका अर्थ है कृष्ण मैं वही करूंगा जो आप कहते हैं यही कारण है कि श्रीकृष्ण ने अर्जुन को सभी प्रकार की सपलताएं और विजय प्रदान की आईए हम परमात्मा को अपनी प्रतिग्या दें कि हम इन आठ कर्मों का पालन करेंगे परमात्मा को यह शब्द देने से बड़ी कोई पूजा तब या यग्य नहीं है मैं यह आठ व्रत कहूंगा जो हमें करने चाहिए आप सब कृपिया अपने मन और हिदयक में इन पर विचार करें आईए अपनी प्रतिग्या का पालन करते हुए भगवान श्री कृष्ण की प्रसन बरी मोह की कलपना करें और इस आनन्द को महसूस करें जै श्रीमन नारायन यह है हमारे आठ वादे हे श्रीमन नारायन आपके निर्देश अनुसार हमे यह सलाह अनुसार हमेशा आपका भक्त रहूंगा हे श्रीमन नारायन मैं अपने सभी कारियों को आपकी सेवा के रूप में और आपकी संतुष्टी के लिए ही करूंगा हे श्रीमन नारायन जैसा कि आपने कहा था अनुसरन करें मुझे बहुत विश्वास है कि मैं आपका ह और मैं हमेशा अपने हाथ पर हाथ जोड़ूँगा और आपको नमस्कारम करूँगा और आपकी पूजा ही करूँगा हे श्री मन नारायन मुझे आपके शब्द माम एकम शरणम वरज अठारा चिया सट याद है जहां आपने मुझे खुद को आपके सामने अरपित करने के लिए कहा था हे श्री मन नारायन मैं हमेशा आपकी शरणम में जाता हूँ हे श्री मन नारायन मुझे आपके शब्द माशुचह अठारा चिया सट याद है कि आप हमें शोक न करने का आश्वासन दे रहे हैं मैं अब और शोक नहीं करूँगा हे श्री मन नारायन आपने हमारे लिए श्रीमत भगवत गीता वितरित करके हम सभी को अनुग्रहित और आशीरवाद दिया है मैं प्रती दिन कम से कम एक शलोक पढ़ने या सुनने का बचन देता हूँ हे श्रीमन नारायन आपने गीता को पूरी मानवता तक पहुंचाई मैं गीता में आपके दिव्य शब्दों को उन बक्तों तक पहुंचाऊंगा या पहुंचाने का प्रयास करूंगा जो गीता से अपरिछित है हे श्रीमन नारायन मैं वैसा ही करूँगा जैसा आप कहेंगे मैं वैसा ही विवहार करूँगा जैसे आप चाहते हैं और मैं केवल आपके लिए ही काम करूँगा प्रति एक दिन श्रीमन नारायन को अपना वचन देना ही हम वैसा ही करेंगे जैसा वे कहते हैं अपने आप में एक महान पूजा है आईए हम अपने अडिक विश्वास के साथ उन्हें अपना वादा दे श्रीमन नारायन करिशिये वच्चनमतव श्रीमन नारायन मैं आपके निर्देशों के अनुसार ही कारी करूँगा येवा मुक्तवा अर्जुनस संखी रधो पस्था वुपा विशत विश्रुज्या ससरंचापं सोकसं विग्णा मानसह वूम् येवा मुक्तवार्जुनस संखे रधो पस्था वुपा विशत विश्रुज्या ससरंचापं सोकसं विग्णा मानसह वूम् श्री मन नारायना करिश्ये वचनम तवा सर्वं श्री कृष्णार पनमस्तु जै श्री मन नारायना जै श्री मन नारायन सभी बक्तों से एक विशेश निवेदन हमारे जीवन में सभी चीजों में हम ततकाल और प्रभावी परिणाम चाहते हैं इसे प्राप्त करने के लिए प्रति दिन एक मिनिट वेतीत करें और नारायनास्त्रम पड़ें नारायनास्त्रम प्राप्त करने के लिए नारायनास्त्रम वेबसाइट पर जाएं जो www.narainastrum.org है और पंजी करन में अपना नाम और इमेल प्रदान करें आपके द्वारा प्रदान किये गए इमेल पर आपको एक नारायनास्त्रम PDF प्राप्त होगा PDF में एक रामाइन श्लोक, एक गीता श्लोक और एक विश्नू नामम है इन तीनों को मिला कर नारायनास्त्रम कहा जाता है प्रत्यक विक्ति को इन श्लोकों का भिन्न सन्योजन प्राप्त होता है जब हर कोई 24,000 बक्तों के साथ प्रति दिन अपने नारायनास्तरम को पढ़ता या सुनता है संपूर्न रामायन का एक दौर श्रीमत भगवत गीता पारायन के 33 दौर श्री विश्नु सहस्तर नाम स्तोत्र पारायन के 24 दौर प्रति दिन पूरा होता है यह एक ऐसा उलेखनिय और असाधारन परिणाम है जो हर एक दिन ऐसा करने से निकलता है इसलिए आप और आपके परिवार के सदस्य तौरंट जाकर अपना नारायन अस्तरम प्राप्त करें जै श्रीमन नारायन